चलिए आज हम सीखेंगे कि swing trading kya है और swing trading कैसे की जाती है और swing trading क्यों करनी चाहिए। तो ये मैं आपको एक्सेल शीट पर ले जाता हूँ जहाँ मैंने एक सेटअप बनाया है। जैसे swing trading है तो swing trading का मतलब क्या है? swing trading का मतलब है means you are trading for higher swing which creates profit in short period. मतलब कि अगर आप किसी स्टॉक में ब्रेकआउट फाइंड आउट कर सकते हो और उसको एक नया स्विंग शुरू हो रहा है। अगर आपको चार्ट सेटअप और स्विंग नहीं मालूम तो मैं बता देता हूँ। जैसा ये एक स्विंग है, ये दूसरा स्विंग है, ये तीसरा स्विंग है, तो जैसे ही ये अप ट्रेंड में स्टॉक है तो एक स्विंग के लिए आप ट्रेड कर रहे हो। अब ये एक स्विंग एक दिन से शुरू होकर पाँच दस दिन तक चल सकता है। तो आपको डे का चार्ट देखना है, वन डे का चार्ट या वीकली चार्ट भी देख सकते हो स्विंग में। तो एक स्विंग के लिए हम ट्रेड करते हैं और अगर और भी मोमेंटम रही और दूसरे स्विंग के लिए भी रहना है तो वो भी रह सकते हो। जब तक ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन ना हो जाए तब तक ये स्विंग में हम रह सकते हैं। तो swing trading का मतलब है कि आप ऐसे स्टॉक्स ढूंढ रहे हो जिसमें ब्रेकआउट आया है और ब्रेकआउट के बाद अपर मूवमेंट चालू है और जब तक वो अपनी ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है तब तक उस स्टॉक में हम बने रहेंगे। अच्छा, अब इसका ट्रेड ड्यूरेशन क्या है? तो ट्रेड ड्यूरेशन इसका एक दिन से शुरू करके पंद्रह दिन या एक महीने तक आप swing trading कर सकते हो। ज़्यादा से ज़्यादा एक महीने तक ही करना चाहिए क्योंकि बाद में कभी भी वॉलेटिलिटी हो सकती है, तो प्रॉफिट ऑलवेज बुक करना चाहिए। मार्केट में से हमेशा प्रॉफिट लेकर जाना चाहिए। मार्केट को प्रॉफिट, अगर आपको प्रॉफिट हुआ है तो फिर उसमें लॉस नहीं होना चाहिए। चलिए, फिर प्रॉफिट उसमें क्या होना चाहिए? तो जनरली प्रॉफिट उसमें मैं five percent to ten percent always रखता हूँ कि फाइव परसेंट से लेकर टेन परसेंट तक मेरा प्रॉफिट रहना चाहिए। अगर फाइव परसेंट के बाद मार्केट में डाउनवर्ड मूवमेंट शुरू होती है तो मैं वहाँ पर मेरा प्रॉफिट बुक कर लूँगा। और अगर मूवमेंट कंटिन्यू रहती है तो मैं स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हुए ऊपर ले जाऊँगा और मेरा मैक्सिमम जो प्रॉफिट है वो वो भी ऊपर चल चलता जाएगा। तो प्रॉफिट फाइव परसेंट आपको रखना है टारगेट और उसके बाद जितना मिले उसको ट्रेल करके जाना है। स्टॉप लॉस मेरा कितना होगा इसके लिए? सिर्फ एक परसेंट, यानी आपने जहाँ से एंट्री की है वहाँ से अगर मार्केट एक परसेंट नीचे चला जाता है तो मैं यहाँ से एग्जिट कर लूँगा। अच्छा, अभी चलिए स्टॉक फाइंड आउट सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है ये कि स्टॉक्स ऐसे फाइंड आउट कैसे करने हैं जिसमें ब्रेकआउट आया है। तो ये वीडियो आप पूरा देखिएगा, ये वीडियो इसके लिए ही है। ये सब तो सबको मालूम होता है कि swing trading क्या है, कैसे करना चाहिए, प्रॉफिट क्या रखना चाहिए, लेकिन swing trading के लिए प्रॉपर स्टॉक कैसे ढूंढने हैं वो सबसे इम्पोर्टेंट है। तो इस वीडियो को आप कंटिन्यू देखिए और एंड तक देखिए। यहाँ पर मैं एक आपको मेथड बताने वाला हूँ और आपको ऐसे स्टॉक्स फाइंड आउट करके बताऊंगा जिसकी मदद से आप swing trading कर सकते हैं। तो चलिए मैं हम मेरी एक रिसर्च शीट है, इसके ऊपर आपको ले चलता हूँ। ये मेरी शीट है जिस जो मैंने एक्सेल शीट बनाई है, एडवांस पूरी शीट है और हर रोज़ ऑटोमेटिक अपडेट होती रहती है। और ये पूरी swing trading के लिए शीट बनाई है। तो ये शीट का पहले फंडा समझते हैं कि ये शीट में है क्या, मैंने क्या बनाया है। तो इस शीट में टोटल तीन ब्रेकआउट मैंने रखे। एक किसी भी स्टॉक, ये पूरे आ, आ, पूरे ये चार कैश मार्केट के स्टॉक है, तो उसमें करीबन 1800-2000 के स्टॉक है, आप देख सकते हो यहाँ पर। तो सारे स्टॉक मार्केट के लगभग आ चुके हैं, 1826 स्टॉक है। और इसमें तीन मैंने सेगमेंट रखे, एक प्राइस रखा है, दूसरा वॉल्यूम और तीसरा डिलीवरी। किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट करने के लिए ये तीन सबसे इम्पोर्टेंट पैरामीटर्स है। अगर आपको swing trading करना है तो ये तीन चीज़ों में अगर ब्रेकआउट मिल रहा है और वो अगर हम फाइंड आउट कर सकते हैं तो उससे बढ़िया कोई बात नहीं हो सकती। क्योंकि अगर ये तीनों चीज़ में ब्रेकआउट आया है मतलब कि स्टॉक में डेफिनेटली मूवमेंट होगा। तो ये सबसे पहले देखते हैं, ये है प्राइस। तो मैंने क्या किया यार, day one, day two, day three, day four, day five, यानी पाँच दिन का यहाँ पर इसका प्राइस ले लिया है हर एक स्टॉक का। आप यहाँ पर देख सकते हो ये नौ तारीख है, जो लास्ट सेशन था, उसके अगले दिन का सेशन आठ, सात, छः, पाँच। तो ये पाँच दिन का यहाँ पर प्राइस है। किसी भी स्टॉक का यहाँ पर प्राइस ऑटोमेटिक अपडेट हो जाता है। जैसे ट्वेंटी माइक्रोन्स का है तो ये रहा उसका पाँच दिन का प्राइस, ठीक है। तो ऐसे ही सारे जो 2000 स्टॉक्स है उन सब का यहाँ पर प्राइस ऑटोमेटिक अपडेट हो जाता है एवरीडे। और यहाँ पर जो मैंने किया है वो फिल्टर लगाया है प्राइस ब्रेकआउट का, यानी ये जो पाँच दिन है उसमें लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जो भी स्टॉक का प्राइस ये चार दिनों से ऊपर रहा होगा, ब्रेकआउट आया होगा, तो ऑटोमेटिक यहाँ पर बाय सिग्नल बन जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पर है, जैसे ये देखिए 47, 47, 46, 47 और ये 52 है। तो मतलब ये लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ये चार पिछले चार ट्रेडिंग सेशन से ज़्यादा इसका प्राइस है, तो मतलब यहाँ पर प्राइस ब्रेकआउट आया है। तो यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक ये सिग्नल बाय आ गया है।
तो ऐसे हर एक स्टॉक के लिए ये कंडीशन मैंने यहाँ पर लगा दी है। तो नंबर एक ये हुआ प्राइस ब्रेकआउट, ये फर्स्ट हुआ, ये प्राइस ब्रेकआउट। चलिए सेकंड इंपॉर्टेंट पैरामीटर है वॉल्यूम। अगर वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट हुआ है तो मुझे एक और बढ़िया कंफर्मेशन मिलेगा। ये देखिए यहाँ पर मैंने ये स्टॉक का वॉल्यूम निकाला है, तो सेम है day one, day two, day three, day four, day five, यानी पिछले पाँच दिनों का यहाँ पर ये डेटा है और उसी हर एक स्टॉक का डेटा यहाँ पर आएगा। तो पिछले पाँच दिनों में देखिए ये वॉल्यूम बता रहा है यहाँ पर three lakh, two lakh, two lakh, one lakh eighty five thousand, two lakh. तो देखिए यहाँ पर ये वॉल्यूम ब्रेकआउट नहीं है, लेकिन यहाँ पर देखिए ये स्टॉक में यहाँ पर प्राइस में भी ब्रेकआउट था और यहाँ पर ये देखिए ये वॉल्यूम में भी ब्रेकआउट है, यानी कि पिछले चार दिन जो थे उसके सामने पांचवें दिन आज लास्ट ट्रेडिंग सेशन में वॉल्यूम में काफ़ी इजाफा हुआ है। यहाँ देखिए काफ़ी वॉल्यूम इंक्रीज हुआ है, तो इसीलिए यहाँ ब्रेकआउट आया है, यानी पिछले पाँच दिनों से ये ज़्यादा वॉल्यूम है, तो उसका मतलब यहाँ पर ब्रेकआउट आया है। तो ये इंपॉर्टेंट है, हम प्राइस का ब्रेकआउट देख रहे हैं, सेकंड वॉल्यूम का ब्रेकआउट देख रहे हैं, और थर्ड इंपॉर्टेंट पैरामीटर है डिलीवरी ब्रेकआउट। ये सेकंड था हमारा, और थर्ड था डिलीवरी, यानी कितने लोग ये स्टॉक्स लेकर घर पे गए, यानी कि डीमेट अकाउंट में बाय किया है। क्योंकि डीमेट अकाउंट में बाय करके रखते हैं तो इसका मतलब है कि वो लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये स्टॉक्स ऊपर जाएगा, तो जितने परसेंट से ज़्यादा डिलीवरी होगी उसका मतलब है कि उसको ऊपर जाने का चांसेस और ज़्यादा है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ये तीसरा जो मेरा क्राइटेरिया है वो डिलीवरी का रखा है। अभी ये देखिए डिलीवरी में जैसे यहाँ पर देखिए ये दो कंडीशन में ये इसमें ब्रेकआउट आया है, लेकिन तीसरी कंडीशन यहाँ मैच नहीं हो रही। देखिए आप यहाँ पर 50, 46, 57, 50 और डे वन में 41 है, यानी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 41 है, इसलिए यहाँ ब्रेकआउट नहीं आया बाय का। तो इसका मतलब कि शायद यहाँ पर जिन्होंने ये पिछले चार पाँच दिनों से बाय किया था वो लोग शायद अब यहाँ पर एग्जिट कर रहे हैं, आप समझे। तो फिर भी यहाँ पर प्राइस और वॉल्यूम का ब्रेकआउट है तो ये नए लोग जुड़ रहे हैं, लेकिन जिन्होंने पुराने लोगों ने यहाँ पर बाय किया था वो लोग मार्केट को एग्जिट कर रहे हैं, प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर बाय का सिग्नल नहीं आया डिलीवरी में। तो मैं यहाँ पर इन्वेस्ट करना नहीं चाहूँगा क्योंकि यहाँ पर थोड़ा रिस्क है कि मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग शायद आ सकती है और स्टॉक्स नीचे जा सकता है। इसलिए ये यहाँ पर मैं ऐसी मेरी कंडीशन है कि मुझे PRICE VOLUME BREAKOUT भी सही चाहिए, वॉल्यूम ब्रेकआउट भी चाहिए और डिलीवरी ब्रेकआउट भी चाहिए। ये तीनों कंडीशन मेरी मैच कर रही है तभी मैं किसी स्टॉक में इन्वेस्ट करूंगा, वो भी swing trading के लिए यानी शॉर्ट टर्म के लिए।
ये मेरा stock selection का एक प्रोसेस होगा। उसके बाद मैं चार्ट पर जाऊंगा और चार्ट पर से मैं डिफाइन करूंगा कि मुझे एंट्री लेनी है तो किस स्टॉक में लेनी है और कहां पर लेनी है। तो ये आप टूल आपको, ये शीट आपको हेल्प करेगी कि स्टॉक फाइंड आउट करने में। चलिए आपको तीनों क्राइटेरिया आपको समझ में आ गए होंगे। तो प्राइस ब्रेकआउट इंपॉर्टेंट है, वॉल्यूम यानी कितना वॉल्यूम लास्ट सेशन में हुआ है उसका ब्रेकआउट आया तो वो इम्पोर्टेंट है, और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि कितनी डिलीवरी हुई है, यानी कितने लोगों ने डीमेट अकाउंट में बाय किया है, बाय करके घर पे ले गए या माल। तो क्या होगा उसका मतलब कि वो लोग फ्यूचर में मार्केट ऊपर जाएगा, स्टॉक ऊपर जाएगा, ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं, इसीलिए उन्होंने बाय किया है। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा रिस्क होता है क्योंकि डिलीवरी आप लेते हो तो आप टी प्लस टू डे का सेटलमेंट पीरियड होता है, तो उनके लिए रिस्क ज़्यादा होता है। तो आप जैसे ही डिलीवरी में ब्रेकआउट देखते हो तो उसका मतलब श्योर शॉट हो जाता है कि यहाँ पर अब ब्रेकआउट होने की या मार्केट ऊपर जाने की या स्टॉक ऊपर जाने की बहुत सारी संभावना है। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट पैरामीटर है डिलीवरी का। और मेरे लिए मैंने क्राइटेरिया रखा है कि अगर मैं swing trading करना चाहता हूँ तो मुझे तीनों में ब्रेकआउट चाहिए, और ये शीट आपको ऐसे तीनों ब्रेकआउट दे सकती है। तो चलिए अभी हम देखेंगे कि तीनों में ऐसे ब्रेकआउट आए हैं, ऐसे स्टॉक कौन से हैं। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैंने एक फ़िल्टर लगाया है और यहाँ पर से मैं बाय करूँगा जिसमें तीनों में बाय हो, यानी प्राइस ब्रेकआउट हो, वॉल्यूम ब्रेकआउट हो और डिलीवरी ब्रेकआउट हो। देखिए मैं यहाँ पर ओके करता हूँ तो यहाँ पर अभी सारे स्टॉक आ जाएंगे जिसमें तीनों में ब्रेकआउट आया हो। देखिए ये सारे स्टॉक आ गए, यानी कि ये स्टॉक ऐसे है जिसमें प्राइस ब्रेकआउट है, वॉल्यूम ब्रेकआउट है और डिलीवरी में भी ब्रेकआउट है। चलिए मानिए देख लेते हैं अभी, सपोज ये नौकरी डॉट कॉम है, ठीक है। तो ये देखिए इसके पिछले चार दिन का प्राइस देखिए, तो चार दिन के प्राइस से भी ये ऊपर है, यानी ये प्राइस ब्रेकआउट है। चलिए इसका वॉल्यूम देखते हैं। देखिए two lakh eighty, two lakh seventy, three lakh, one lakh eighty और ये सिक्स लाख, यानी ऑलमोस्ट थ्री टाइम्स वॉल्यूम है। तो बहुत ही बढ़िया वॉल्यूम है यहाँ पर और इसके लिए यहाँ पर ब्रेकआउट बताया। चलिए यहाँ पर अभी डिलीवरी देखते हैं। देखिए forty seven, forty three, thirty seven, thirty five, यानी ये जो पिछले चार दिन की जो डिलीवरी यहाँ डेट डेटा बता रहा है उसके बजाय ये 58.95 यानी ऑलमोस्ट 60% है। तो ये बता रहा है कि यहाँ पर लोग पोजीशन बना रहे हैं, यहाँ पर डिलीवरी ले रहे हैं, यानी कि उनको लग रहा है कि ये स्टॉक्स में आगे जाके बढ़िया मूवमेंट हो सकती है। तो ये स्टॉक मैं अपने वॉच लिस्ट में डालूँगा, फिर चार्ट पर जाकर मैं पूरा सेटअप देखूँगा और चार्ट में से मैं डिसाइड करूँगा कि कौन से ये इतने स्टॉक्स मेरे अभी वो लिस्ट में आ गए जिसमें मैं swing trading के लिए पोजीशन बनाऊंगा। लेकिन इसमें से कौन से स्टॉक्स मुझे swing trading के लिए करना है, swing trading, तो वो मैं चार्ट पर जाकर बताऊंगा, ठीक है। तो ये पहला हुआ नौकरी। फिर देखिए ये ग्लेनमार्क सपोज लिया तो ग्लेनमार्क में भी देखिए ये प्राइस जो ब्रेकआउट है day one, day two, day three, day four, day five, इस सबसे आगे यहाँ पर है 388 पर है, तो ये प्राइस ब्रेकआउट है। वॉल्यूम देखिए आप, वॉल्यूम भी पिछले की कई चार दिन से करीबन दो तीन गुना वॉल्यूम है यहाँ पर। और डिलीवरी देखिए 34, 39, 33, 44, ये सीधा 57। तो इसका मतलब है कि ये स्टॉक में आगे जाके मार्केट प्राइस ऊपर जाएगी, इसकी संभावना काफ़ी ज़्यादा है। अभी मैं आपको किसी एक स्टॉक का चार्ट में सेटअप बता रहा हूँ, जैसे नौकरी, चलो नौकरी डॉट कॉम पर आप देखते हैं, तो नौकरी सपोज देखते हैं, ये नौकरी का चार्ट मैंने किया है। देखिए वन डे का चार्ट है यहाँ पर, तो पिछले एक दो तीन दिन से ये स्टॉक अपवर्ड मूवमेंट कर रहा है और ये एक लाइन ट्रेंड लाइन मैंने बनाई है। तो देखिए जब तक यहाँ पर आता है ये ट्रेंड लाइन के पास, यहाँ से वो सपोर्ट लेकर बाउंस बैक करता है। तो मतलब कि एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार यहाँ से सपोर्ट लेकर बाउंस बैक किया है। और इसकी जो मूवमेंट है ये देखिए अपवर्ड मूवमेंट है, यानी ये अप ट्रेंड में है स्टॉक और अभी वो सपोर्ट एरिया के नज़दीक में है, समझे आप। ये पूरा सपोर्ट एरिया के नज़दीक है, ये जितना भी है एक दो तीन चार और पाँच, ये पांचवी बार यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है। तो अभी हमें क्या करना है, अगर इसमें पोजीशन बनानी हो मुझे तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जो सपोर्ट है उसके पास ये मेरा स्टॉप लॉस होगा, क्योंकि ये पूरा नीचे से आप ट्रेंड लाइन देख रहे हैं कि ये ट्रेंड लाइन को कभी उसने ब्रेक नहीं किया। तो जब तक ये इसके ऊपर रहेगा तब तक हमारा पॉजिटिव मूवमेंट चालू रहेगा और स्टॉक में अपवर्ड मूवमेंट चालू रहेगी। तो इसका टारगेट क्या होगा, तो जनरली इसका टारगेट ये रहेगा, जैसे ये ऊपर आया है तो यहाँ तक ये ट्रेंड लाइन तक टारगेट रहेगा, और अगर ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो और बड़ी मूवमेंट हमको देखने को मिल सकती है। तो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा सिर्फ यहाँ, और हम एंट्री करेंगे यहाँ पर। ये पिछले कितने दिनों का ये रेंज है, तो मैं एंट्री करूँगा इसके ऊपर, यहाँ पर मेरी एंट्री होगी और मेरा स्टॉप लॉस रहेगा ये।
ये स्टॉप लॉस होगा। तो ऐसे हम चार्ट देखकर हम डिसाइड करते हैं कि कैसे ट्रेडिंग करना है शॉर्ट टर्म के लिए, swing trading के लिए। और आप यहाँ से देख सकते हो, आप 200-300 रुपये का प्रॉफिट तो आराम से हो जाएगा और आपका स्टॉप लॉस सौ सौ रुपये से भी शायद कम होगा। तो बहुत ही ये बढ़िया है swing trading. आप ट्रेडिंग में बहुत सारा रिस्क लेकर काम करते हो, कैपिटल लॉस होता है, लेकिन swing trading जिनके पास टाइम नहीं होता है तो वो swing trading में ऐसे कर सकते हैं। उन किसी एक स्टॉक को आप फिल्टर कीजिए, फाइंड आउट कीजिए और जिसमें ब्रेकआउट आया है वो फाइंड आउट कीजिए। अगर मान लीजिए किसी स्टॉक में यहाँ पर डायरेक्ट ब्रेकआउट आया है, यहाँ पर है ये स्टॉक, तो वहाँ पर तुरंत ही एक बढ़िया पोजीशन बना सकते हो और आपको within five days ten days में ही आपको फाइव टू टेन परसेंट का प्रॉफिट मिल सकता है। तो swing trading ऑलवेज जिनके पास टाइम नहीं है और सेफ पोजीशन बनाना चाहते हैं और मार्केट में रहना भी चाहते हैं, प्रॉफिट भी करना चाहते हैं और ट्रेडिंग के लिए जिनके पास टाइम नहीं है और पूरा कंसंट्रेट नहीं कर सकते हैं, तो ये इनके लिए swing trading बहुत ही बढ़िया है। तो ऐसे आप पोजीशन बना सकते हो। तो इस सीट की मदद से आप सब कुछ कर सकते हो। ये सीट आपको इम्पोर्टेंट है। ये शीट क्यों चाहिए? क्योंकि आपको जब भी ऐसे स्टॉक में ये तीनों ब्रेकआउट आपको ढूंढने हैं तो आप मैन्युअली डेटा सर्च करके आप नहीं ढूंढ सकते हो। आपको ऐसा एक स्कैनर या screener बनाना पड़ेगा जो ऑटोमेटिकली फिल्टर करे स्टॉक को और आपको वो रिजल्ट दे। जैसे कि ये मैंने बनाया है, ये ऑटोमेटिक फिल्टर करता है, हर रोज़ अपडेट होता रहता है और आपके सामने हर रोज़ रिजल्ट दे देता है। जैसे कि प्राइस ब्रेकआउट, वॉल्यूम ब्रेकआउट और डिलीवरी ब्रेकआउट। तो मुझे हर रोज़ पता चल जाता है कि कौन से स्टॉक में ब्रेकआउट आया है। तो दोस्तों आपको ये शीट कैसी लगी और swing trading का मेरा जो सेटअप था वो कैसा लगा आप मुझे बताइए। और अगर आप इंटरेस्टेड हो कि ऐसी का शीट आपको बनानी है तो मुझे कमेंट में लिखिए। और इस वीडियो पर अगर थाउजेंड लाइक और थाउजेंड कमेंट मिलते और थाउजेंड सब्सक्राइबर होते तो ये शीट आपको मैं बनाने की पूरी प्रोसेस का वीडियो बनाकर रख दूंगा। तो ये वीडियो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.